Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं The Pot of Gold by Plautus. The Pot of Gold एक कॉमेडी है जिसे लिखा है कॉमेडी के father Roman playwright Titus Maccius Plautus ने। Plautus ने इस कॉमेडी को लिखा विद द टाइटल Aulularia, जिसको बाद में ट्रांसलेट किया गया into the little pot and then The Pot of Gold. Story को आज हम पढ़ते हैं और उसके बाद हम इसका एनालिसिस करेंगे। The Pot of Gold by Plautus. Roman age के अंदर ये माना जाता था कि हर घर के अंदर एक देवता रहता है जो कि उस घर की हिफाजत करता है। ऐसा ही एक देवता जिसे हम लार या डीटी कहेंगे, वो इस प्ले के मेन कैरेक्टर यानी यूक्लियो के घर में रहता है, उसके घर की हिफाजत के लिए। अब यूक्लियो के ग्रैंडफादर यानी दादा ने इस लार की एक ड्यूटी लगाई थी। वो ड्यूटी ये थी कि एक पॉट ऑफ गोल्ड यानी सोने के घड़े की हिफाजत करना और उसे एक राज रखना। ये डीटी इस राज को राज रखता है और किसी को उस सोने के घड़े के बारे में नहीं बताता। उसको यूक्लियो नहीं पसंद, क्योंकि इस लार को लगता है कि यूक्लियो एक बहुत नाफरमान इंसान है और वो इसकी पूजा भी नहीं करता, इसलिए वो उसको सोने के घड़े के बारे में नहीं बताता। यूक्लियो की एक बेटी है जिसका नाम है फेड्रिया। फेड्रिया लार को बहुत पसंद है क्योंकि वो एक बहुत नेक लड़की है और वो लार की पूजा भी करती है। लार उसका बहुत ख्याल रखता है। फेड्रिया की ज़िंदगी में एक मसला आन पड़ता है। वो मसला ये है कि एक अमीर ज़ादा जिसका नाम है लाइकोनेडस, वो फेड्रिया का रेप कर देता है, जिसके नतीजे में फेड्रिया प्रेग्नेंट हो जाती है। लार को इस बारे में पता है और वो चाहता है कि फेड्रिया अपनी ज़िंदगी में खुश रहे और उसको खुश रखने के लिए वो चाहता है कि वो उस घड़े के बारे में फेड्रिया को बता दे, मतलब वो राज उसको बताना चाहता है ताकि फेड्रिया को वो घड़ा मिल जाए और वो खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारे। लार फेड्रिया को उस घड़े के बारे में बता देता है और यूक्लियो भी सुन लेता है। यूक्लियो को जब इस सोने के घड़े के बारे में पता चलता है तो वो बहुत खुश होता है, लेकिन यूक्लियो को ये नहीं पता कि लार ने फेड्रिया को उस सोने के घड़े के बारे में क्यों बताया और उसको वो घड़ा क्यों दिया। अब यूक्लियो उस घड़े को ले लेता है और खुशी-खुशी रहने लगता है। उसी दौरान यूक्लियो के घर में एक मुलाजिमा काम करती है जिसका नाम है स्टेफिला। यूक्लियो को उसका रवैया बहुत अजीब लगता है और उसको लगता है कि शायद उसको उसके घड़े के बारे में पता चल गया है, लेकिन उसे ये नहीं पता कि स्टेफिला एक्चुअल में परेशान रहती है अपनी मालिकन यानी फेड्रिया के बारे में सोचकर, क्योंकि उसको पता है कि फेड्रिया के साथ क्या हुआ है और वो कैसे प्रेग्नेंट हुई है। अब दूसरी तरफ है एक अमीर आदमी मेगाडोरस और उसकी बहन यूनोमिया। यूनोमिया चाहती है कि मेगाडोरस की शादी हो जाए, लेकिन मेगाडोरस किसी अमीर ज़ादी से शादी नहीं करना चाहता क्योंकि उसको फेड्रिया पसंद है और वो फेड्रिया से शादी करना चाहता है, लेकिन फेड्रिया उससे उम्र में बहुत छोटी है। फेड्रिया का जिस लड़के ने, जिस अमीरजादे ने रेप किया यानी लाइकोनेडस, वो एक्चुअल में मेगाडोरस का भतीजा है, लेकिन मेगाडोरस और उसकी बहन यूनोमिया को इस चीज़ के बारे में कुछ नहीं पता। मेगाडोरस यूक्लियो के पास जाता है और उससे फेड्रिया के बारे में बात करता है और उसको बताता है कि वो फेड्रिया से शादी करना चाहता है। यूक्लियो जब ये सब सुनता है तो उसको लगता है कि मेगाडोरस को शायद उसके सोने के घड़े के बारे में पता चल गया है, इसलिए वो उसकी बेटी से शादी करना चाहता है। अब वो मेगाडोरस से कहता है कि उसे कोई मसला नहीं, वो अपनी बेटी की शादी उससे कर देगा, लेकिन एक शर्त पर कि वो जहेज़ नहीं देगा। मेगाडोरस ये सुनकर हैरान तो होता है, लेकिन वो यूक्लियो की बात से मुत्तफिक हो जाता है और उसके बाद उन दोनों का रिश्ता तय हो जाता है। यूक्लियो मेगाडोरस और फेड्रिया के रिश्ते के बारे में आकर स्टेफला, जो कि घर की मुलाजिमा है, उसे आकर बताता है और उससे कहता है कि शादी की तैयारियां शुरू करो। मेगाडोरस खुशी खुशी शादी की तैयारियां करता है, वो हर चीज़ का इंतज़ाम खुद से करता है, लेकिन यूक्लियो किसी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करता। वो शादी की तैयारियों में नहीं लगता, बल्कि उसे एक ही चीज़ का ख्याल है और वो है सोने का घड़ा। उसको लगता है कि कहीं मेगाडोरस इस सब मामले में शादी की तैयारियों के दौरान उसका सोने का घड़ा ना चुरा ले, इसलिए वो पूरा वक्त अपने घड़े की हिफाजत में लगा रहता है। अब इसी हिफाजत के दौरान वो परेशान होता है, बहुत खौफजदा हो जाता है और अपने सोने के घड़े को लेकर एक टेम्पल पहुंच जाता है ताकि वो उसको वहां छुपा सके। वो घड़े को छुपाने के लिए टेम्पल की तरफ जाता है और उसके पीछे लाइकोनेडस का सर्वेंट यानी मुलाजिम स्ट्रोबिलस भी पहुंच जाता है, जो कि घड़े को चुराने के लिए पहुंचता है, लेकिन यूक्लियो को इस बारे में कुछ नहीं पता। यूक्लियो टेम्पल में घड़ा छुपा देता है और वहां से चला जाता है। स्ट्रोबिलस उसके पीछे से घड़े को चुरा कर भाग जाता है। यूक्लियो थोड़ी ही देर बाद वापस लौटता है ताकि वो देख सके कि घड़ा वहां महफूज है, लेकिन जब वो वहां पहुंचता है और देखता है कि घड़ा तो वहां मौजूद ही नहीं, तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। जब वो परेशानी की हालत में वापस लौटता है तो वो लाइकोनेडस से मिलता है। लाइकोनेडस को लगता है कि शायद यूक्लियो को उसके बारे में पता चल गया है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा परेशान है। लाइकोनेडस उससे कहता है कि आपकी परेशानी की वजह मैं हूँ। यूक्लियो जब ये सुनता है तो उससे कहता है कि क्या तुमने ये सब कुछ किया? तो लाइकोनेडस कहता है कि जी मैंने किया। जिस पर यूक्लियो कहता है कि तुम्हें क्या मिला मेरा सोना चुरा कर? जिस पर लाइकोनेडस कहता है कि कौन सा सोना, मुझे किसी सोने के बारे में नहीं पता। जिस पर यूक्लियो कहता है कि फिर तुम किस बारे में बात कर रहे थे? तो लाइकोनेडस ये सुनकर अपने और फेड्रिया के दरमियान हुए सारे मामले को यूक्लियो को बता देता है।
ये सुनकर यूक्लियो और परेशान हो जाता है और वो लाइकोनिडस को बहुत बुरा भला कहता है और उसको वहाँ से भेज देता है। लाइकोनिडस जब घर आ रहा होता है तो रास्ते में वो स्ट्रोबिलस से मिलता है, जो कि उसको सोने के घड़े के बारे में बताता है। लाइकोनिडस उससे सोने का घड़ा ले लेता है और यूक्लियो के पास पहुंचता है। यूक्लियो जब सोने के घड़े को देखता है तो वो बहुत खुश हो जाता है और खुशी-खुशी में वो लाइकोनिडस और फेड्रिया दोनों की शादी करवा देता है और फेड्रिया को वो जहेज़ में सोने का घड़ा दे देता है, जो कि लार चाहता था, डेटी यानी कि देवता। देवता यही तो चाहता था कि वो सोने का घड़ा फेड्रिया के पास पहुंच जाए ताकि वो खुशी-खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार सके। तो यहाँ पर ख़त्म होती है ये story the pot of gold. Analysis में सबसे पहले हम देखते हैं प्लॉट कंस्ट्रक्शन। अगर हम इस प्ले के प्लॉट की बात करें तो उसके अंदर दो मेन स्ट्रैंड्स हैं। पहला स्ट्रैंड है यूक्लियो का, जब उसे सोने का घड़ा मिलता है तो वो उसे छुपाने में लगा रहता है, और दूसरा स्ट्रैंड है फेड्रिया और लाइकोनिडस का लव अफेयर। मेगाडोरस जब अपनी दिलचस्पी जाहिर करता है फेड्रिया में तो वो इन दोनों प्लॉट लाइंस को कॉम्प्लिकेट करता है। यूक्लियो को जब पता चलता है कि मेगाडोरस फेड्रिया से शादी करना चाहता है तो उसे लगता है कि शायद उसे सोने के घड़े के बारे में पता चल गया है, इसलिए वो शादी करना चाहता है। और दूसरे साइड पे उसका मैरिज प्रपोजल जो है वो इंटरफेयर करता है लाइकोनिडस की डिज़ायर के दरमियान में टू मैरी फेड्रिया, कि वो फेड्रिया से शादी करना चाहता है लेकिन मेगाडोरस दरमियान में आ जाता है। तो ये दो मेन स्ट्रैंड्स हैं और ये प्लॉट बहुत खूबसूरती से आपस में इंटरवोवन है। एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर है इसकी, हम कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ नहीं देखते इसके अंदर। इवन माइनर कैरेक्टर्स भी मेजर कैरेक्टर्स के ऊपर बहुत खूबसूरती से बात करते हैं। और इस प्लॉट के अंदर हम तीनों यूनिटीज़ देखते हैं, time, place and action. Action क्या है कि पूरा प्लॉट मेन थीम के इर्द गिर्द घूमता है, theme of avarice and miserliness, कंजूसी और लालच। इस थीम के इर्द गिर्द पूरा प्लॉट घूमता है। और प्लेस क्या है, एक गली के अंदर, एथेंस की एक गली के अंदर कुछ ही घंटों में ये पूरी स्टोरी कंप्लीट हो जाती है। तो ये है plot, main plot of this play. Plot construction के बाद हमारे पास है थीम्स। इस प्ले का नंबर वन और मेजर थीम है ग्रीड एंड एवरेस, मतलब के लालच। इस पूरे प्ले के अंदर हम इस मेन थीम को देखते हैं, इसकी डिस्ट्रक्टिव नेचर को देखते हैं। जब हम देखते हैं कि यूक्लियो को वो सोने का घड़ा मिलता है तो वो उसके पीछे पागल हो जाता है। उसे नई मिली दौलत ऐसा लगती है कि वो उसके पीछे पागल हो गया है और उसे छुपाने के लिए वो बहुत सारे मिसअंडरस्टैंडिंग्स और कॉम्प्लिकेशंस बना देता है।
जब मेगाडोरस से मिलता है तो उसको लगता है वो भी लालची है, वो किसी से भी मिलता है तो उसे लगता है कि वो इंसान लालची है और वो पूरी स्टोरी को कॉम्प्लिकेट करता जाता है। इसलिए इस स्टोरी के अंदर हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा लालच जो है वो लोगों को मटेरियल चीज़ों की पोजेशंस की तरफ ले जाता है, इसलिए बहुत ज़्यादा लालच नहीं होना चाहिए। तो ये मेन थीम है greed and avarice. Second theme है डिसेप्शन, यानी कि फरेब। इस पूरे प्ले के अंदर हम इस फरेब को, ट्रिकरी को देखते हैं। जितने भी कैरेक्टर्स हैं, जैसा कि यूक्लियो, वो अपनी जो दौलत है, अपना सोने का घड़ा है, उसे छुपाने के लिए लोगों को धोखा देता है, उनके साथ फरेब करता है। वो लोगों को ये दिखाता है कि वो अभी भी गरीब है। उसके बाद लाइकोनिडस का ग़ुलाम, वो भी उस सोने के घड़े को चुराता है और लोगों को धोखा देता है। तो ये चीज़ के ये डिसेप्शन जो है, इससे इंसान और ज़्यादा झूठ और मिसअंडरस्टैंडिंग्स में जकड़ता जाता है। और इस थीम को हम देखते हैं कि किस तरह से डिसऑनेस्टी और मैनिपुलेशन वो कैसे हालात पैदा कर देती है और सभी कैरेक्टर्स की मोरालिटी को जज करते हैं इस तरह से। तो ये थीम है डिसेप्शन का, फरेब का, और ये हम इस प्ले के अंदर ओपनली देखते हैं सभी कैरेक्टर्स के अंदर तकरीबन। और लास्ट थीम है सोशल क्लास एंड स्टेटस। हम इस प्ले के अंदर देखते हैं कि जितने भी कैरेक्टर्स हैं वो रोमन सोसाइटी के अंदर सोशल क्लास और स्टेटस को रिप्रेजेंट करते हैं। यूक्लियो को जब सोने का घड़ा मिल जाता है, वो उसके बाद भी लोअर क्लास ही रहता है, वो गरीब ही रहता है। और उसका जब इंटरेक्शन होता है लाइकोनिडस और मेगाडोरस के साथ, जो कि अपर क्लास को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, वो अपर क्लास के कैरेक्टर्स हैं और सोशल हायरार्कीज और डिस्टिंक्शंस को रिप्रेजेंट करते हैं। उसके बाद लाइकोनिडस का गुलाम भी वो सोने का घड़ा क्यों चुराता है? ताकि वो आज़ाद हो जाए, उसको उसकी ग़ुलामी से आज़ादी मिल जाए। तो ये हम देखते हैं कि किस तरह से जितने भी कैरेक्टर्स हैं वो पैसे के पीछे भाग रहे हैं ताकि वो अपर क्लास या अपने सोशल स्टेटस को अपग्रेड कर सके। तो ये देखते हैं हम कि सोशल क्लास और स्टेटस ये बहुत ज़्यादा दिखाया गया है इस प्ले के अंदर। तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।